Hello everyone, how are you? Welcome to Smart Study. मेरा नाम है ज्योति और आज की इस लेक्चर में मैं डिस्कस करने जा रही हूँ previous year question paper December 2019, जो कि English literature का पेपर है। और ये है मेरी क्वालिफिकेशंस और ये मेरा जो क्वेश्चन सीरीज या जो क्वेश्चन पेपर सीरीज चली हुई है वो किस किस के लिए बेनिफिशियल होगा देख लेते हैं जी। ये बेनिफिशियल होगा हमारे जो बच्चे नेट के लिए तैयारी कर रहे हैं या फिर जो बच्चे स्टेट लेवल पे जो सेट एग्जाम होता है उसके लिए तैयारी कर रहे हैं, P H, P H D entrance test, D U entrance exam, D S S B, K V S, N V S, H S S C, P G T screening, इन सब के लिए ये जो मेरा क्वेश्चन सॉल्यूशन जो सीरीज चली हुई है वो काफ़ी बेनिफिशियल साबित होंगी, क्योंकि मैं यहाँ पे सिर्फ आंसर नहीं बत-, क्वेश्चन का आंसर ना बताकर उसका फुल एनालिसिस करती हूँ क्वेश्चन का, उसके हर जो ऑप्शंस दिए जाते हैं उनको अच्छे से डिस्कस करती हूँ, ताकि आगे आने वाले एग्जाम में अगर वो पूछा जाए तो वहाँ से बच्चे का कोई भी क्वेश्चन ना छूटे। चलिए जी, आज का हम ये लेक्चर स्टार्ट कर लेते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और लाइक कीजिए, और जो ये बेल आइकन नीचे दिखाई दे रहा है उसको भी प्रेस कर लीजिए ताकि आगे से आगे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए जी, आज का हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which among the following group writers is labelled as university wit? ये क्या पूछना चाह रहा है, इनमें से कौन से यूनिवर्सिटी विट्स हैं। ठीक है जी, पहले तो, पहले तो हम जान लेते हैं ये यूनिवर्सिटी विट्स होते क्या हैं। ये जो टर्म है जॉर्ज सेंट्सबरी, जॉर्ज सेंट्सबरी, इस, इन, इस, इन्होंने इसको, इस टर्म को कॉइन किया था। किसने? जॉर्ज सेंट्सबरी। ठीक है, यूनिवर्सिटी विट को कॉइन किया था जॉर्ज सेंट्सबरी ने। ठीक है, और ये कौन थे यूनिवर्सिटी विट? ये जैसा कि हमें नाम से ही पता चला, यूनिवर्सिटी, ये यूनिवर्सिटी स्कॉलर थे सभी। कौन सी यूनिवर्सिटी से थे? कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड। ठीक है, और ये तो इनका क्या, इनको ही ये जो सेवन होते थे, कितने थे ये? सेवन। ठीक है, वहाँ यूनिवर्सिटी में तो और बहुत पढ़ते होंगे, इनको यूनिवर्सिटी विट क्यों बोला गया? क्योंकि इन्होंने नए लीक से हटकर लिखना स्टार्ट किया। मीन्स जो पहले लिखते थे इन्होंने अपना ही न्यू, न्यू स्टाइल इन्वेंट किया है, किसी को कॉपी नहीं किया है। और एक क्वेश्चन आता है कि जो हमारे बेन जॉनसन हैं उनको ये जो ये इस ऑप्शन में है जी, इनको यूनिवर्सिटी विट में क्यों शामिल नहीं किया गया? आंसर ये है क्योंकि इन्होंने कुछ नया हटके नहीं लिखा था। ठीक है, लेकिन एक और थॉमस किड है जो, थॉमस किड हमारे क्या है ये, ये, ये जी ऑप्शन में थॉमस किड क्या है, ये कभी यूनिवर्सिटी नहीं गए, लेकिन इनको क्यों ऐड कर लिया गया? क्योंकि इन्होंने कुछ अपना नया स्टाइल कॉइन किया था, कुछ हटके लिखा था, किसी को कॉपी नहीं किया था। ठीक है, बेन जॉनसन शामिल नहीं है और थॉमस किड है, हैं, और क्यों है मैं रीजन बता चुकी हूँ। तो इनको मैं याद करने की एक ट्रिक बता देती हूँ कि क्या होती है उसकी trick. Three Thomas, three Thomas कितने हैं जी? थ्री थॉमस हैं और थ्री कलर हैं और एक क्रिस्टोफर मॉर्लो। एक क्या है? बच गया हमारा क्रिस्टोफर मोर्लो। कैसे थॉमस किड जो ये थ्री थॉमस है कौन कौन है? Thomas Kyd, Thomas Lodge and Thomas Nash, ठीक है। और कलर कौन से कौन से हैं? रॉबर्ट ग्रीन, जॉन लीले और जॉर्ज पीले, ठीक है। और हमारा एक बच गया क्रिस्टोफर मॉर्लो, ठीक है। ये सेवन थे जी, याद हो गया। अब आप इनमें से आप आसानी से ऑप्शंस लगा सकते हो। तो हमारा आंसर कौन सा होगा? Answer fourth is the right, ठीक है। क्योंकि अगर हम अदर ऑप्शन में जाएं तो वो राइटर कहीं और से उठा लिए गए हैं। बेन जॉनसन का मैं बता चुकी हूँ, थॉमस विल्सन नहीं थे, फ्रांसिस ब्यूमंट नहीं थे, ठीक है। चलिए जी हम नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। ये देखिए जी हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है, which cultural analyst has combined the study of different dimension of youth culture with commentary on development in cultural theory and politics. किन्होंने ये study of different dimension of youth culture के साथ कल्चरल थियरी और पॉलिटिक्स को कंबाइन कर दिया था? ये थी जी हमारे एंजेलिना मैक्रोबी, ठीक है जी। ये हमारे थोड़ा न्यू क्वेश्चन है तो इसको अच्छे से हम डिस्कस कर लेते हैं, जो ये कौन थी और इनके वर्क कौन कौन थे। देखिए जी, चलिए जी देख लेते हैं कौन थे ये। ये है जी हमारे एंजेला मैक्रोबी, और कौन थी ये? एक कल्चरल थियरिस्ट थी और गोल्ड स्मिथ कॉलेज में आज भी वो एक प्रोफेसर हैं, ठीक है। और ये कहाँ की यूनिवर्सिटी है ये? लंदन की। और इनके वर्क्स हैं जी जू zoot suits and second hand dress, और इसका ये सब टाइटल है जी an anthology of fashion and music. और ये इंपॉर्टेंट है जिसका feminism and youth culture from Jackie to just seventeen, ठीक है। इंपॉर्टेंट है जी दोनों, इनका बस सब इनका टाइटल याद कर लेना और जो इनके सब टाइटल हैं ये, ठीक है, इनके नाम नाम याद करना, इनको पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये एंजेला एंजेला मैक्रोबी कौन थी? ये एक प्रोफेसर थी, कहाँ पे? गोल्ड स्मिथ कॉलेज में है, और ये कल्चरल थियरिस्ट है और ये इनके दो वर्क हैं, ठीक है। अगर हम अदर ऑप्शन की बात करें, चलिए जी क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर हम अदर ऑप्शन की बात करें तो हमारी जूलिया क्रिस्टीवा है, इनका एक वर्क है डिजायर इन लैंग्वेज, ठीक है। और ये अगर मैं बात करूं लिंडा ह्यूसन की, इनका इन्होंने एक टर्म कॉइन की थी जी, हिस्टोरियोग्राफिक हिस्टोरियोग्राफिक मेटाफिक्शन, ठीक है, इंपॉर्टेंट है जी ये, इसको याद रख लेना। इन्होंने कौन सी टर्म कॉइन की थी? हिस्टोरियोग्राफिक मेटाफिक्शन। और जूलिया क्रिस्टीवा का एक वर्क बताया डिजायर इन लैंग्वेज, ठीक है। चलिए जी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ जी देखिए हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, given the below statements are one is labelled है, ठीक है, ये एक असर्शन है, एक रीजन है, ठीक है। और हमने हमें बताना तो इनमें से नीचे जो ऑप्शन दिए गए वो क्या है, कौन सा करेक्ट है। Only actual research develop research skills, ठीक है, क्या कहना चाह रहा है, जो एक्चुअल रिसर्च है वही रिसर्च रिसर्च स्किल्स पर डेवलप होती हैं।
और रीजन में क्या कह रहा है, information is discrete, discrete means separate, individual, whereas knowledge consist of a network of connection. ठीक है, ये बताना चाह रहा है इंफॉर्मेशन एक सेपरेट है, इंफॉर्मेशन मीन्स किसी भी चीज़ की इंफॉर्मेशन दे, दे देना, लाइक कंप्यूटर है, कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन क्या है उसके बारे में बता देना, टेक्निकली ये, ये काम करता, लेकिन नॉलेज, नॉलेज, अ, किसी अदर के कंसेप्शन पे भी बेस्ड होना, अ, दूसरे के वे से भी देखना, दूसरे, दूसरे ने क्या बोला कंप्यूटर के बारे में, वो नॉलेज होती है। ठीक है, ये बताना चाह रहे हैं, अ, जो इन्फॉर्मेशन है वो थोड़ा शॉर्ट बता रहे हैं, लेकिन नॉलेज का क्राइटेरिया काफ़ी ब्रॉड बता रहे हैं। ठीक है, लेकिन क्या है, ये जो रीज़न है हमारा, अ, असर्शन से किसी ट-, भी टाइप से जुड़ा हुआ नहीं है, दोनों करेक्ट हैं, लेकिन R is not, uh, correct explanation of the A. ठीक है, option second is the right. तो हमारा कौन सा ऑप्शन बनेगा, सेकंड इज द राइट। ठीक है, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following is a collaborative work of W H Auden और क्रिस्टोफर इसरवुड। ठीक है, ये शायद मैं अपनी सीरीज में शायद क्या मैं हर, कम से कम तीन चार बार बता चुकी हूँ। डब्ल्यू एच ओडन का नाम आते ही आपके माइंड में आना चाहिए एक ओडन ग्रुप। ठीक है, ओडन ग्रुप, और इसके राइटर, अ, मैं बार बार डिस्कस कर चुकी हूँ, क्रिस्टोफर इसरवुड है, स्टेफन स्पेंडर हैं और बहुत सारे हैं जिसके राइटर। और अब इसमें क्या पूछ लिया गया है, अब पूछा गया है इनके को-, इन्होंने एक कोलैबोरेशन में एक वर्क लिखा, उसका क्या नाम था, वो था जी हमारा the ascent of F six. ठीक है, इसकी स्टोरी डिस्कस कर लेते हैं। एस्केंट ऑफ एफ सिक्स कौन है, ठीक है, चलिए जी हम देख लेते हैं इसकी स्टोरी हल्की सी। ये देखिए जी, यहाँ पे एक जो इसका जो प्रोटैगोनिस्ट होता है, जो इसका हीरो होता है माइकल रैंसम, ये एक क्लाइंबर होता है, माउंटेन क्लाइंबर, और ये एफ सिक्स है जो वर्ड, वो एक पीक है, इस वर्क में एक पीक है, वहाँ पर जाने के लिए ये एक, एक ग्रुप का लीडर बन जाता है, वहाँ पे जाता है। और वो कहाँ पे सेटिंग है, ओस्टेनिया में। और एक पोइम, क्रिस्टो जो डब्ल्यू एच ओडन है जी, इसके अंदर एक पोइम लिखते हैं स्टॉप ऑल द क्लॉक, ठीक है, इसके अंदर आती है, लेकिन सेपरेटली दोबारा से ये बहुत पॉपुलर हो जाती है, स्टॉप ऑल द क्लॉक। ठीक है, इसके हीरो कौन है, ये तीन बातें याद रखनी है। इसके हीरो है माइकल रैंसम, और एफ सिक्स क्या है, ये एक पीक है, सेटिंग कहाँ पे, ओस्टेनिया में, और इसके अंदर एक पोइम लिखी गई है, मीन्स ऐड कर लेते हैं ना, फिर बाद में उसको अलग से पब्लिश कर देते हैं, स्टॉप ऑल द क्लॉक। और इन दोनों का ही जो डब्ल्यू एच ओडन है और क्रिस्टोफर इसरवुड है, इनका, इन दोनों का एक और वर्क है कोलैबोरेशन में, वो है जी the dog beneath the skin. चलिए जी हम अपने क्वेश्चन पे आते हैं। तो आंसर मैं बता चुकी हूँ, third is the right option. और ये जो हमारा लेटर्स फ्रॉम आइसलैंड ये है जी एवेंजलिना वोर्टन, उसका वर्क है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है जी ये, लेकिन यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट हमारा the ascent of F six, यहाँ से बस इसका हीरो याद रख लेना जो मैं बता चुकी हूँ, एक बार जाके समरी रीड करनी हो तो कर लेना।
देखिए जी हमारा फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, which among the following prose writer of the romantic period authored, means जो ये वर्क है on murder consider as one of the fine arts, ये किसने लिखा है? ये है जी हमारे थॉमस डी क्विंसी। ये क-, कौन से राइट, इन्होंने बत-, खुद ही बता दिया, रोमांटिक पीरियड से रिलेटेड है। और इनका एक और इंपॉर्टेंट वर्क है जो बार बार रिपीट होता है, वो confession of an opium eater. Opium क्या होता है जी? अ, ओपियम एक जो टॉक्सिक पद-, वो होता है, एक नशीला पदार्थ होता है, ठीक है। ये ओपियम ईट, अ, के एडिक्टेड थे। Confession of, confession of an opium eater, और इसकी पब्लिकेशन है जी 1821, जो, अ, इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसको ये इतना बा-, बार-बार रिपीट हो चुका है, इसको कभी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना जाता है और कभी ये ऐसे ही पूछ लिया जाता है ये किससे रिलेटेड है, और मोस्ट इजी क्वेश्चन बनता है, ठीक है। और एक अदर वर्क है इनका जी, on knocking at the door of Macbeth, ठीक है। ये तीन वर्क हैं जी इन, अ, किसके, थॉमस डी क्विंसी के, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ चार्ल्स लैम, चार्ल्स लैम भी रोमांटिक, हाँ एक और वर्क रहता है इनका थॉमस डी क्विंसी का, वो है जी रिमिनिसेंस ऑफ, अ, लेक पोइट, ठीक है। लेक पोइट ये इनसे, इनके, इनका फ्रेंड होता है, लेकिन बाद में जो थॉमस डी क्विंसी है, लेक पोइट कौन कौन थे हमारे, William Wordsworth, S D Coleridge और रॉबर्ट साउदे लॉर्ड, हाँ ये थे जी हमारे तीन, अ, जो लेक पोइट है, इनका फ्रेंड होता था, लेकिन बाद में ये ओपियम एडिक्टर, एडिक्शन, एडिक्टर होने के बाद इनसे काफ़ी दूर हो जाता है। और इन, इसने एक वर्क लिखा रिमिनिसेंस ऑफ लेक पोइट, ठीक है। चार वर्क बता दिए मैंने इसके इंपॉर्टेंट, एक क्वेश्चन में दिया हुआ, तीन मैंने बताए हैं जो सारे इंपॉर्टेंट हैं। चलिए जब चार्ल्स लैम की बात करूँ तो मैं, ये भी एक रोमांटिक एसेसिस्ट, एसिस्ट हैं जो ऐसे लिखते थे, और ये इनकी सिस्टर होती है एक मैरी लैम होती है, उसको ये क्या बोलते थे, कज़न ब्रिगेड बोलते थे। ये भी मैं बार बार रिपीट करती हूँ, हर मतलब चार्ल्स लैम जब भी आते हैं मैं उनके बारे में यही बात बताती हूँ। इनकी मैरी लैम सिस्टर जो होती थी उनको कज़न ब्रिगेड बोलते थे ये। और ये इनको, इनका अद-, एक था वर्क था, अ, जो इन मैरी लैम के कोलेबोरेशन में लिखा गया था, टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर, ठीक है, ये अपनी सिस्टर के साथ लिखा था इसने। और एक चार्ल्स लैम का एसे ऑफ इलिया, इलिया कौन है उसमें, खुद चार्ल्स लैम है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं, अ, एन रेडक्लिफ की, ये कौन थी, एक गोथिक, गोथिक राइटर है। गोथिक क्या होते हैं, जो जहाँ पे गोस्ट वगैरह स्टोरी, अ, दिखाई जाए, अ, मीन्स, अ, थोड़ा भूत प्रेतों की स्टोरी बताई जाए, ठीक है। इनका इंपॉर्टेंट वर्क है the Italian romance of forest और एक mystery of Udolpho, mystery of Udolpho important work है, ठीक है। चलिए जी हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए जी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, in which of the following essay did Charles Lamb first use pseudonym persona Elia. हाँ अभी अभी मैंने डिस्कस किया ना, चार्ल्स लैम ने एक वर्क लिखा था एसे ऑफ, ये काफी बार बार रिपीट हुआ है, एसे ऑफ इलिया।
ठीक है, अब क्या पूछ लिया, देखिए कितना ट्रिकी बना देते हैं क्वेश्चन को, बार बार यही पूछ रहे थे, एस ऑफ, एसे ऑफ इलिया क्या, किसका वर्क है, पहले तो ये पूछा गया, मीन्स आप एग्जाम को समझने की कोशिश कीजिए, एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते। सबसे पहले पूछा गया एसे ऑफ इलिया किसका वर्क है, चार्ल्स लैम्ब का जी। फिर पूछा गया ये इलिया जो वर्ड है किसके लिए यूज हुआ है, मीन्स नेक्स्ट, नेक्स्ट ईयर या उससे नेक्स्ट ईयर पूछ लिया गया, तो बताया गया जी वो चार्ल्स लैम्ब खुद ही है। अब पूछ लिया गया जो इलिया वर्ड है चार्ल्स लैम्ब ने सबसे पहले कहाँ पे यूज किया, इस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मीन्स एग्जामिनर कान तो पकड़ता है लेकिन हाथ घुमाकर पूछता है, मीन्स कान पकड़ेगा लेकिन हाथ घुमाकर पूछेगा, ठीक है, मीन्स क्वेश्चन वहीं से पूछेगा लेकिन पजल करेगा, ठीक है। तो हमारा option south, the South Sea House, ये मैं पहले डिस्कस कर चुकी हूँ अपनी क्वेश्चन सीरीज में, तो हमारा option fourth is the right, ठीक है। ये the, the South Sea House एक ऐसे है चार्ल्स लैम्ब का जी, वहां पे ये यूज करता है। और अगर असलियत में बात की जाए तो ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो होती है वहां पे वो उसकी एक ब्रांच होती है ये, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ये फिर असर्शन और रीजन का आ गया। Many modern British writer infused their work with the entrance sense of uncertainty, disillusionment and despair, ठीक है। ये जो मॉडर्न ब्रिटिश राइटर के बारे में बता रहा है कि उनकी राइटिंग कैसे होती थी, उनका लिखने का स्टाइल क्या होता था, अनसर्टेनिटी होती, डिसइल्यूशनमेंट और डिस्पेयर, ये होता था जी। अब आगे बात करता है ये रीजन में, the Waste Land ends in a flurry of random allusion. अब वेस्टलैंड पे आ गया, मीन्स अब यहाँ पे तो मॉडर्न राइटर, हालांकि वेस्टलैंड मॉडर्न वर्क है, लेकिन यहाँ पे असर्शन में ये वेस्टलैंड के बारे में बात नहीं कर रहा है, बात कर रहा है ये मॉडर्न राइटर कैसे लिखता था। तो ये बात दोनों सही है, ये रैंडम इल्यूशन यूज करती है, पोइट्री का पता ही नहीं चलता इस पोइम का जो टी एस इलियट की है वेस्टलैंड कहाँ से शुरू हुई है और क्या बात कर रही है, मीन सेंस निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है। बात तो मॉडर्न राइटर वो ऊपर वाले में बता, बताया गया है वो स्टाइल कैसा था, और यहाँ पर बता दिया वेस्टलैंड कैसी थी, दोनों सही है लेकिन ये इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। The option second is the right. चलिए जी नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन एट क्या बता रहा है, which two of the following works were published after 1947। इनमें से जो नीचे वर्क्स दिए गए हैं उनमें से 1947 के बाद कौन सा वर्क पब्लिश हुआ है? ये है जी हमारा संपत, मिस्टर संपत, ये आर के नारायणन, आर के नारायण जो हमारे इंडियन राइटर हैं उनका वर्क है, ठीक है। और इन, इन दो ये क्या है, ये एक प्रिंटर ऑफ मालगुडी, ठीक है। जब भी कोई वर्क है अगर उसका सबटाइटल है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, उसको आप याद रखिए, क्योंकि वो जो सबटाइटल होता है उसकी हल्की फुल्की स्टोरी के बारे में हम हमें हिंट दे देता है।
ठीक है, तो ऐसा हो सकता है आप ये पूछ लिया, आगे ये पूछ लिया, जो जो आगे आने वाले क्वेश्चन या आगे आने वाले एग्जाम में ये पूछ लिया जाए, जो संपत होते हैं वो क्या होते हैं इस उसमें, इस प्ले में या इस वर्क में क्या होते हैं, क्या क्या रोल होता है उनका। तो चलिए मैं थोड़ा सा बता देती हूँ इस वर्क में क्या होता है। एक बैनर होता है, द बैनर, द बैनर ये एक जर्नल का नाम है, ठीक है, एक जर्नल है, मीन्स एक पत्रिका लगा लो आप, इंग्लिश में जर्नल और हिंदी में पत्रिका। द बैनर एक जर्नल होता है और इसको जो ये संपत है ये एक प्रिंटर होता है और इसका इसका एक वर्क, इसके साथ काम करने वाले होते हैं कि मिस्टर श्रीनिवास, मिस्टर श्रीनिवास, ठीक है, वो क्या होते हैं, वो एडिटर होते हैं, ठीक है, एडिटर होते हैं। मिस्टर श्रीनिवास क्या होते हैं, एडिटर, और संपत क्या होता है, प्रिंटर, ठीक है, इतना ही याद रख लेना। और द बैनर ये एक जर्नल होता है जो बाद में काफी पॉपुलर हो जाता है। इस टाइप से इसकी थोड़ी हल्की सी समरी, बस इतना ही देख लेना, ज्यादा डीपली जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और अगर आर के नारायणन की बात करूं तो ये मालगुडी क्या होता है इनका एक, जो ये कई बार ये पूछ लिया जाता है मालगुडी क्या है, ये एक फिक्शनल फिक्शनल टाउन है, मीन्स रियलिटी नहीं है, इसकी लगभग स्टोरी मालगुडी में जो एक टाउन है वहाँ पे सेटिंग मिलती है, ठीक है। डार्क रूम भी इनका ही था, समर सेवन समर्स भी इन इन्हीं का वर्क था। इनका और इम्पोर्टेंट वर्क देख लिया जाए तो इंग्लिश जो टीचर हैं, ठीक है, आप इन इनको हल्का सा ये जो आर के नारायण है इनको अच्छे से पढ़ लेना एक बारी, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। और आर के नारायण के फ्रेंड कौन थे, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, इंग्लिश राइटर होते हैं हमारे ग्राम ग्रीन, ये इनके मेंटोर और फ्रेंड थे, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, which one of the following observation of lost generation a term, ये नीचे से लॉस्ट जनरेशन के बारे में जो ऑप्शन दिए गए हैं कौन सा सही है। टर्म कॉइन बाय, ये इंपॉर्टेंट है जी, किसने कॉइन किया, गर्ट्रूड स्टेन ने, ठीक है, लॉस्ट जनरेशन। और ये लॉस्ट जनरेशन को किसने कॉइन किया, गर्ट्रूड स्टेन ने। और ये लॉस्ट लॉस्ट जनरेशन कौन थी, ये अमेरिकन एक्सपेट्रिएट थे, क्या, जो यूरोप में रह रहे होते हैं आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, ठीक है। तो ये हमारा option second is the right option. Expatriate कौन होते हैं, जो अपने देश में ना रहकर दूसरे देश में रह रहे होते हैं, ठीक है। और ये जो अगर बात करूं मैं, इसको पॉपुलर किसने बनाया, क्वाइन तो क्या गर्ट्रूड स्टेन ने, लेकिन हमारे अर्नेस्ट हेमिंगवे एक अमेरिकन राइटर हैं, उनका एक वर्क आता है द सन आल्सो राइजेज, वहां पे ये बोलता है we are all we are all lost generation, ठीक है। अर्नेस्ट हेमिंगवे का क्या रिलेशन है लॉस्ट जनरेशन से, जो वर्ड है, और गर्ट्रूड स्टेन का क्या रिलेशन है, आप समझ चुके होंगे। चलिए जी हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ये आप पढ़ लेना, ये मैं बता चुकी हूँ, ठीक है।
हाँ जी, ये मैं बता चुकी हूँ, you are all lost. चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए जी फिर दोबारा से असर्शन रीजन वाला आ गया। Dialects are broad range of social and as well as regional variety. Dialects क्या होती है? बोलियां, लैंग्वेज, एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज और एक डायलेक्ट, आप डिफरेंस समझ सकते हो। एक रीजन क्या कर रहा है? A dialect describes variation not only at phonological level but also at level of text and syntax. यहाँ पे बता रहा है, पहले असर्शन में बता रहा है यह एक रीजनल वैरायटी है, ठीक है। और दूसरे में क्या कह, कह रहा है, ये वेरिएशन केवल फेनोलॉजिकल लेवल पे ही शो नहीं करती, ये टेक्स्ट और सिंटैक्स ग्रामेटिकल लेवल या टेक्स्ट लेवल पे भी दिखाती है, ठीक है। Option second is the right, ठीक। क्या, क्या कह रहा है, ए दोनों ट्रू है लेकिन आर इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। चलिए जी इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following work by Henry Fielding begins as a parody of Samuel Richardson Pamela. Samuel Richardson का एक वर्क होता है पैमेला, जो कि 1740 में पब्लिश होता है। इसकी पैरोडी मीन्स इसकी नकल में हेनरी फील्डिंग ने कौन सा वर्क लिखा है, ये, ये है जी हमारा जोसेफ एंड्रयू, ठीक है। ये, ये लिखते हैं जी 1742 में। और हेनरी फील्डिंग के ये सारे इनके, एक मिनट, सारे नहीं, एमिलिया और टॉम जोन्स, ये कौन से कौन से, एक सेकंड को छोड़कर ये जो तीनों वर्क बचते हैं हमारे, किसके वर्क हैं ये, हेनरी फील्डिंग के, ठीक है। चलिए जी, और ये डॉन, डॉन क्विक्सोट, ये तो आपको पता ही होगा, ये सर्वेंट्स का वर्क है और ये पब्लिकेशन है जी सेवेंटी, सिक्सटीन जीरो फाइव, दो पार्ट्स में होती है। पहला पार्ट सिक्सटीन जीरो फाइव में पब्लिश होता है और दूसरा सिक्सटीन जीरो, सिक्सटीन फिफ्टीन में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है और इसका सब टाइटल है डॉन क्विक्सोट ऑफ ला मांचा, ठीक। और ये टॉम जोन्स, इसका भी सब टाइटल इंपॉर्टेंट है, एमिलिया भी, और इसका फुल टाइटल क्या है, जोसेफ एंड्रयू। क्या होता है, पैमेला जो होती है, यहाँ पे पैमेला और मिस्टर बी होते हैं, जो रिचर्डसन का वर्क है उसमें पैमेला और मिस्टर बी का रिलेशनशिप दिखाई गई है, किस टाइप से ये इनकी रिलेशनशिप चलती है और कैसे पैमेला मना करती रहती है, इसके जो प्रपोजल है वो एक्सेप्ट नहीं करती और बाद में कर लेती है। तो ये जोसेफ एंड्रयू, अब ये हेनरी फील्डिंग क्या लिखते हैं, जोसेफ एंड्रयू को इसका ब्रदर दिखाया गया है, उसके ऊपर लिखा है पामेला का, ठीक है। मीन्स कौन सा ऑप्शन हमारा, fourth is the right option. चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये आप याद कर लेना, इनके सब टाइटल्स हैं और फुल टाइटल्स हैं। जोसेफ एंड्रयू का फुल टाइटल और ये जोनाथन विल्ड द ग्रेट, और इनकी पब्लिकेशन भी याद कर लेना। हिस्ट्री ऑफ टॉम जोन्स, यहाँ ये पूछा जाता है ए फाउंडलिंग, कई बार कोमा हटा देते हैं, कई बार द फाउंडलिंग लगा देते हैं, इस टाइप से ऑप्शन बना देते हैं, इसको याद कर लेना। चलिए जी देखिए हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है? Which of the following is correct ठीक है? तो हमारा क्या, कौन सा करेक्ट होगा? Language is langue is the language system and parole the individual usage हमारा first option is the right option langue and parole ये फर्डिनेंड डी सोसर सोसर ने कॉइन किए थे ये दोनों वर्ड कहाँ पे? कोर्स इन जनरल लिंग्विस्टिक इसका एक वर्क होता है course in general linguistic Ferdinand de Saussure ने इस इन दोनों वर्ड्स को, इन दोनों वर्ड्स को कॉइन किया था। और लैंग्वेज क्या है? एक लैंग्वेज सिस्टम है। लैंग्वेज सिस्टम मीन्स किसी लैंग्वेज सिस्टम का मतलब होता है ग्रामेटिकल सिस्टम उसका ग्रामेटिकल सिस्टम बताना। किस टाइप से ये बनी बनी हुई है लैंग्वेज का मतलब। और पैरोल क्या होता है? इंडिविजुअल इंडिविजुअल यूसेज या फिर परफॉर्मेंस लगा लो। उसका जो लैंग्वेज सिस्टम है उसका यूज़ उसका यूज़ क्या होता है? ठीक है? अगर अच्छे से समझना है, इसको एक बार फिर देख लो, हल्का सा। ये फ्रेंच मीनिंग है, ठीक है? अगर यहाँ से अच्छे से आप समझ सकते हो language means a set of convention rules ठीक है? और ये क्या होता है? और पैरोल क्या होता है? उसकी परफॉर्मेंस लैंग्वेज की परफॉर्मेंस जब हम जब हम किसी लैंग्वेज किसी वर्ड को रूल के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं ग्रामेटिकल ग्रामेटिकल सिंटैक्स में उसको स्टडी करते हैं, वो होता है हमारा लैंग्वेज लेकिन जब हम उस लैंग्वेज को सोसाइटी में यूज़ करते हैं, वो पैरोल कहलाता है, ठीक है? ये इनका एक वर्क है, यहाँ पे इन्होंने यूज़ किया था, ठीक है? पढ़ लेना इसको। Of the five condition of sublime according to Longinus the most important condition हमारा option third is the right option तो ये लोंजिनस होते हैं क्रिटिक होते हैं, इनका एक वर्क होता है ऑन सबलिम ठीक है? वहाँ पे ये फाइव टाइप्स की बताते हैं सबलिमिटी एक वर्क को एक वर्क को सबलिम बनाने के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ होनी चाहिए। फाइव फाइव चीज़ बताते हैं। Great emotion great thoughts diction rhetoric and great composition जो फ़र्स्ट दो होती है वो नेचुरल होती है, लेकिन जो लास्ट की थर्ड है, जो ग्रेट डिक्शन और ग्रेट रिटोरिक्स और जो ग्रेट कंपोजिशन ये अननेचुरल हैं, ठीक है? और हमारा option third is the right option देखिए जी, हमारा फिफ्टीन क्वेश्चन क्या बोल रहा है? The following is a list of key critical term which is the right chronological order of the formulation देखिए जी, ये अब टर्म्स दिखा दिए हैं, अब इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बताओ। देखिए क्वेश्चन पेपर को समझने की कोशिश कीजिए। पहले जो एग्ज़ाम थे, हुए हैं, जो प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम थे, उनमें ये जो टर्म्स है ना, ये पूछी गई हैं, ये किसने कॉइन किया, इसका मतलब क्या है, अब क्या बता दिया, अब इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाओ। ठीक है, इसलिए डीपली क्वेश्चन को अच्छे से एनालिसिस किया करो। आपको पता चले ये किस वर्क में आई है, उसकी पब्लिकेशन क्या थी, और फिर आप आराम से उसको लगा सको। ठीक है तो हमारा कौन सा हो सकता है ऑप्शन? हमारा कॉन्शियसनेस, ये जो टर्म है Freud, F R E U D, F Freud, F R F R E U D, Freud, जो हमारे बिहेवियरिस्ट राइटर होते हैं, उन्होंने तीन टर्म्स दी थी, कॉन्शियस, सबकॉन्शियस और अनकॉन्शियस, ठीक है। और फिर लैंग्वेज को जैसा कि मैं बता ही चुकी हूँ, लैंग्वेज ये हमारे फर्डिनेंड डी ससर हैं, और जो हमारे हेयर से पैराफ्रेजेस ये क्लेंथ ब्रुक होती हैं, एक राइटर सॉरी क्लेंथ ब्रुक होती हैं, उनका वेल रथ अर्न 1947 में पब्लिश होता है, कौन सा, वेल रथ अर्न, ठीक है। और डिफरेंस ये हमारे हैं जी डेरिडा, ठीक है। आप समझ चुके हैं Freud, Ferdinand de Saussure, Cleanth Brooks and Derrida, ठीक है। इनकी, इन्होंने ये टर्म कॉइन की है और आप इस टाइप से भी थोड़ा एस्टिमेट कर सकते हो ये जो लैंग्वेज है हमारे किस थियरी से रिलेटेड है, ठीक है। फर्डिनेंड डी सोशोर कहाँ पे आते हैं, ये स्ट्रक्चरलिज्म से रिलेटेड है। स्ट्रक्चरलिज्म ये जो डेरिडा होते हैं हमारे डिकंस्ट्रक्शन से रिलेटेड है ना, स्ट्रक्चरलिज्म पहले आती है और डिकंस्ट्रक्शन बाद में आती है, और फ्रायड तो सबसे पहले आ ही चुके थे, ठीक है। इस टाइप से भी आप थोड़ा एस्टिमेट कर सकते हो, जिसने पढ़ा हुआ है वो आराम से इसको सोल्व कर सकता है। वैसे क्वेश्चन ईजी है, ज़्यादा हाई लेवल नहीं है, सिर्फ क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया है। Which of the following characters in Shakespeare's love Love's Labour Lost overview formal Latinate diction. जो ये एक शेक्सपियर का वर्क है लव्स लेबर लोस्ट, ये कॉमेडी है। ये कहाँ पे कौन सा एक करेक्टर है जो लैटिनेट डिक्शन को फॉर्मली यूज करता है, वो है जी होलोफर्न, ठीक है। ये एक स्कॉलर होते हैं, एक टीचर होते हैं, स्कॉलर होते हैं और एक टीचर होते हैं, ठीक है। कोस्टार्ड एक यहाँ पे इसी के सभी ये राइटर सभी करेक्टर इसी वर्क के हैं, इसी प्ले के हैं। जो ये एक हमारा कंट्री फूल होता है, यहाँ पे कंट्री फूल होता है, ठीक है। इस टाइप से इसकी हल्की सी समरी देख लेना, और ये इम्पोर्टेंट है जी, इसको एक बारी थोड़ा रिवाइज कर लेना। देखिए जी हमारा सेवनटीन्थ क्वेश्चन क्या कहता है, which one of the following has two hero with the same name. कौन सा एक वर्क है जहाँ पे दो हीरो होते हैं और नेम, नेम भी उनका सेम होता है, ये है जी हमारे अर्मेडेल, ठीक है। यहाँ पे एलन अर्मेडेल, जो दोनों हीरोज का क्या नाम है, एलन अर्मेडेल, ठीक है। चलिए जी हम इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं एक बारी। ये है जी एक किसका वर्क है Armadale, William Wilkie Collins, William Wilkie Collins का, ठीक है। ये पब्लिकेशन डेट है जी इनकी, और इसके अदर वर्क कौन है, जो विलियम विकी कॉलिंस है, विकी कॉलिंस के जो अदर वर्क है इंपॉर्टेंट है, women in white, no names, the Moonstone, ठीक है। चार इंपॉर्टेंट वर्क है, एक है अर्मेडेल, दूसरा है the women in white, no names, Moonstone, ठीक है। और वहां पे जो दो हीरो होते हैं उनका नाम है एलन अर्मेडेल, ठीक है। एक मर्डर मिस्ट्री है, क्या है वो, murder mystery. Island of mighty, ये किसका, एक मिनट, वहां पे ये पूछा गया है, ये ऑप्शन में दिया गया है ये वर्क एवेंजलिन वॉल्टन का वर्क है जी, और इसका ओरिजिनल टाइटल है वर्जिन एंड द स्वाइन. और ये किसकी स्टोरी, किसकी दोबारा से स्टोरी बता रहा है, इस वर्क की स्टोरी बता रहा है, the the fourth branch of Mabinogion, ठीक है।
चलिए जी, हम दोबारा से अपने क्वेश्चन पे आते हैं। Option fourth is the right, इसके बारे में मैं बता चुकी हूँ। और एनिमल फार्म है जॉर्ज ऑरवेल का वर्क है जी ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट है जी ये, जॉर्ज ऑरवेल का ये वर्क इंपॉर्टेंट है, मस्ट रीड है। देखिए जी, हमारे एटीन्थ क्वेश्चन क्या बता, बता रहे हैं, Which of the following plays by T S Eliot is in correct chronological order. ये फिर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में पूछ लिया, बस ये अकेले राइटर टी एस इलियट का ही है, ठीक है, इनको हम आसानी से कर सकते हैं। ये है जी हमारा option first is the right option. Murder in Cathedral ये पब्लिश हुआ था 1935 में। हमारा सेकंड हुआ था जी 1939 में, द फैमिली रियूनियन 1939। और कॉकटेल पार्टी है जी हमारा 1949 और ये कॉन्फिडेंटल कल रखा है 1953, ठीक है, इंपॉर्टेंट है जी, याद रखना। और मैं इनकी बात बताऊं, इसकी जो स्टोरी बताऊं, स्टोरी बस इसी की पढ़ लेना हल्की सी। मर्डर इन कैथेड्रल की इसमें क्या होता है, किसका मर्डर होता है ये पूछ लिया जाता है। ये होता है थॉमस बेकेट। और थॉमस बेकेट कौन थे, आप ये कैंटरबरी टेल्स पढ़ा होगा, ठीक है, वो उसका वो जो थॉमस ए बेकेट है उसकी शीरिन पे जा रहे होते हैं ना कैंटरबरी टेल्स में सभी जो पिलग्रिम होते हैं, ठीक है, और वो उसका ही जो पैरोडी है यहाँ पे, वही जो कैंटरबरी के प्रीस्ट होते हैं, थॉमस ए, थॉमस बेकेट, ए नहीं लगाया है, थॉमस बेकेट, उनका मर्डर होता है। और वहाँ उसके सामने तीन या चार जो चॉइस रखी जाती हैं, आप इनमें से कुछ इस टाइप से स्टोरी चलती है, इसको पढ़ लेना, मस्ट रीड नॉवल है। देखिए जी नाइनटीन क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following following describe Foucault's view on knowledge. Michel Foucault उनका नॉलेज पे, नॉलेज के बारे में कौन क्या व्यू है, कौन सा हमें बेस्ट बताता है। Uh, ये है जी हमारा option third is the right. Knowledge is not pure and neutral. क्या बताया है फुको ने, बोला है ये नॉलेज है जो प्योर नहीं है, न्यूट्रल नहीं, but is always from a point of view. Means हम ये नहीं कह सकते जो हमें नॉलेज मिली है वो प्योर है, बल्कि हम एक पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं हमारा क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा लास्ट एंड ट्वेंटी क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following period of English literature is also called Puritan interregnum. ठीक है, हमारे ये भी कितना इजी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। देखिए जी, सबसे पहले मैं बात बताऊं तो आप जब भी मतलब तैयारी स्टार्ट करो, हमारे जो पीरियड्स हैं उनकी एक लिस्ट बना लो और उनका टाइम पीरियड याद कर लो। सबसे इजी क्वेश्चन बनता है पीरियड के बारे में, ठीक है, और, और उनको सीक्वेंस में, सीक्वेंस में याद करना और टाइम पीरियड याद कर लेना, और थोड़ा सा ये याद कर लेना इससे कौन से राइटर रिलेटेड हैं। ये इजी क्वेश्चन बनते हैं इस टाइप से। अगर ऐसा नहीं करता तो वो अपने आप मेरिट लिस्ट में पीछे चले जाते हैं। तो ये थे जी हमारी प्यूरिटन इंटेरिज्म कौन सा है जी, कॉमनवेल्थ पीरियड। यहाँ पे कॉमनवेल्थ पीरियड का कब से कब तक है, 1649 से 1660। 1660 से क्या होता है, यहाँ पे रेस्टोरेशन पीरियड स्टार्ट हो जाता है। कौन सा, रेस्टोरेशन पीरियड। और अगर मैं बात करूं प्यूरिटन क्यों बोला गया इसको, क्योंकि यहाँ पे ना जो प्यूरिट जो हमारे एक लीडर होते हैं, मैं उसका लीडर का नाम मिस कर गई हूँ, ओरिवल, एक मिनट एक मिनट सॉरी यहाँ पे मैं लीडर का नाम, मैं मन में चल रहा है, Oliver Cromwell Oliver Cromwell Oliver Cromwell होते हैं यहाँ पे, जो लीडर होते हैं, वो मानते हैं कि जो थिएटर वगैरह इन्होंने सोसाइटी को मीन्स भ्रष्ट कर दिया है और ये जो बाइबल है उसकी जो शिक्षाएँ उनको फैलाना चाहते हैं और बाइबल को इम्पोर्टेंट बना दिया जाता है किंग से भी ऊपर और इसको प्रोटेक्टोरेट एज भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? प्रोटेक्टोरेट। क्यों? ये तलवार के दम पर चलाई गई थी, ठीक है? प्रोटेक्टोरेटर, आयरन, ठीक है? तो कब से कब तक? 1649 से 1660 तक, ठीक है? और रेस्टोरेशन इसके बाद कॉमनवेल्थ पीरियड के बाद क्या आती है हमारी? प्यूरिटन से नाम पता चल गया होगा ना? तो इसके बाद प्यूरिटन के बाद क्या आती है हमारी? 1660 से 1700 तक हमारी रेस्टोरेशन पीरियड आता है। रेस्टोरेशन पीरियड में क्या होता है? चार्ल्स सेकंड आ जाते हैं, ठीक है? यहाँ पे क्या होता है? ओलिवर क्रोमवेल की डेथ हो जाती है कॉमनवेल्थ पीरियड में। प्रोटेक्टोरेज प्रोटेक्टोरेट एज बोलो या प्यूरिटन एज बोलो, ठीक है? जो ये कॉमनवेल्थ पीरियड है इसमें जो ओलिवर क्रोमवेल की डेथ हो जाती है उसके बाद कौन आते हैं? चार्ल्स सेकंड आते हैं। और उसको चार्ल्स सेकंड के बाद क्या होता है? अब जो ये मीन्स राजा का दोबारा से आगमन होता है और रेस्टोरेशन मीन्स जो राजा दोबारा से बनने लगते हैं। यहाँ पे राजा की ओहदा खत्म कर दिया गया था, बाइबल सबसे ऊपर बना ली गई थी। तो रेस्टोरेशन रेस्टोरेशन किसका हुआ था? राजा का, चार्ल्स सेकंड का, ठीक है। अगर मैं बात करूँ कैरोलिन एज, यहाँ पे कौन होता है? चार्ल्स फ़र्स्ट होते हैं। और कैरोलिन कैरोलिन राइटर भी यहीं पे आते हैं। कैरोलिन राइटर कौन होते हैं? चार्ल्स फ़र्स्ट के फॉलोवर होते हैं। और ये एज कब से कब तक होती है? ये होती है जी हमारी सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव से sixteen forty nine sixteen forty nine तक होती है, क्योंकि सिक्सटीन फोर्टी नाइन में ओलिवर क्रोमवेल है, इसके आदेश पर चार्ल्स फ़र्स्ट को वो फांसी दे दी जाती है। कब दे दी जाती है? सिक्सटीन फोर्टी नाइन में, ठीक है। और सिक्सटीन फोर्टी नाइन से फिर जो चार्ल्स ओलिवर ना, जो ओलिवर क्रोमवेल होते हैं उनका पीरियड स्टार्ट होता है। फिर अगर मैं बात करूँ नियोक्लासिकल पीरियड, नियोक्लासिकल पीरियड क्या होता है? रेस्टोरेशन और कॉमनवेल्थ और एक अगस्टन, अगस्टन एज, ये तीनों को मिलाकर नियोक्लासिकल पीरियड बोला गया, ठीक है। तो आप इसका आंसर कौन सा बनेगा हमारा? Fourth is the right option. यहाँ पे मैं अपने।